भगवान श्री कृष्ण के अनेक सुंदर नाम हैं। मधु राक्षस को मारने के बाद भगवान श्री कृष्ण का नाम मधुसूदन पड़ा। तो दामोदर का क्या अर्थ है? दाम का अर्थ है रस्सी और उदर का अर्थ है पेट। माँ यशोदा ने माखन चोरी के के दंड स्वरूप उन्हें उधर से मतलब पेट से उखल से बाँध दिया था। और ये लीला कार्तिक मास की दिवाली के दिन हुई थी, इसलिए इस महीने को दामोदर मास भी कहा जाता है। भगवान को कोई बांध नहीं सकता। माँ यशोदा के अपरम प्यार के कारण भगवान श्री कृष्ण बंध गए। भगवान तो प्रेम के भूखे हैं। दामोदर मास के अनुसार इस दामोदर लीला श्रवण करने मात्र से भगवान की अपार हमें भक्ति मिलती है। और जो व्यक्ति इस कथा को पढ़ता है दामोदर अष्टकम, तो भगवान को प्रिय हो जाता है और भगवान जी बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। Hare Krishna, Radhe Radhe. Welcome to my channel. आशा करती हूँ आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मंगलमय होंगे। आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कार्तिक मास का अध्याय 19 महात्म। कार्तिक मास का अध्याय 19 महात्म पावन, पवित्र और फलकारी है। बड़ी मन भाव से सुनिएगा। जय गणेश गिरिजा सुमन मंगल मूल सुजान, कहते अयोध्या दास तुम देव अवे वरदान। बोलो गणेश जी महाराज की जय, अपने अपने गुरु महाराज की जय। आइए महात्म अध्याय 19 सुनते हैं, बड़े मन भाव से सुनिएगा। नारद जी कहने लगे कि हे राजा पृथु, कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी से शुक्ला द्वितीय तक यमराज को प्रसन्न करने के लिए दीपक जलाया जाता है। इससे अकाल मृत्यु आदि नहीं होती। चतुर्दशी को नरक चतुर्दशी भी कहते हैं। उस दिन तिल का तेल, अपार मार्ग तथा दूर्वा आदि लगाकर स्नान करना चाहिए। स्नान के बाद दक्षिण की ओर मुख करके अपसव्य होकर जल में तिल मिलावें और तीन तीन अंजलि से यामाय धर्मराज मृत्यव अंतकाय कालाय सब भूत श्राय चित्रगुप्ताय इन मंत्रों द्वारा यमराज का तर्पण करें।
फिर सायंकाल ब्रह्मा, विष्णु, शिव, दुर्गा के मंदिर में दीपक जलाएँ। रात को श्री लक्ष्मी जी का पूजन करें। यदि कोई शस्त्र से मारा गया हो तो उस चतुर्दशी को उसके निमित्त भी दीपदान करें। इससे अक्षय फल प्राप्त होता है। फिर कन्या, ब्रह्मचारी तथा तपस्वियों को भोजन कराएँ। इससे यमपुरी को न जाकर शिवलोक की प्राप्ति होती है। गौशाला में दीपक जलाएँ, फिर लक्ष्मी जी की स्तुति करें, उनको उनको जगावें। जिस प्रकार पतिव्रता स्त्री अपने पति से पहले जागती है, उसी प्रकार लक्ष्मी जी भी भगवान विष्णु से बारह दिन पहले जागती हैं। अमावस्या को दिन में बालक, वृद्ध तथा रोगियों को छोड़कर अन्य कोई भोजन न करे। सायंकाल लक्ष्मी जी का भोजन करके तब स्वयं भोजन करें। इसको फूल माला आदि से सजाकर रात्रि को सारे घर में दीपमाला करें। घर की सभी स्त्री पुरुष नवीन वस्त्र धारण करें और समस्त रात्रि नृत्य गीत आदि हर्षोल्लास से बिताएँ। रात्रि भर दीपक जलाना चाहिए। उस रात्रि को लक्ष्मी जी जब घरों में घूमती हैं तथा जो जो घर अधिक सुंदर और रमणीय होता है, उसमें बहुत दिनों तक निवास करती हैं। एक रात्रि में घर का दीपक जलाना चाहिए। उस रात्रि को लक्ष्मी जी सब घरों में घूमती हैं तथा जो घर अधिक सुंदर और रमणीय होता है, उसमें बहुत दिनों तक निवास करती हैं। एक पहर रात्रि शेष रहने पर घर का कूड़ा करकट सूप पर पुराने पंखे पर रखकर बाहर फेंक देना चाहिए। ऐसा करने से वह घर धन धान्य से पूर्ण रहता है। दूसरे दिन गोवर्धन बनाकर बंधु बांधवों सहित पूजन करें। पूजन करने के बाद ब्राह्मण को भोजन कराएँ, स्वयं भी नवीन अन्न का ग्रहण करें। भगवान श्री कृष्ण ने इंद्र का मान मर्दन करके गोवर्धन पर्वत का पूजन उसी दिन किया था। सायकाल के समय गौ तथा वृषभ का पूजन करके उनमें अपनी तथा परिवार के भ्रमण, पोषण व रक्षा के लिए प्रार्थना करें। बलि और उसकी पत्नी विंध्यावली की मूर्ति बनाकर सायकाल के समय पूजन करके दान आदि क्रिया करने के बाद परिवार को सदा सुखी रखता है। कार्तिक मास महत्तम अध्याय उन्नीस संपूर्णम। ही कार्तिक के ठाकुर जी, अगर कथा अधूरी हो तो पूरी करना, पूरी हो तो मान रखना, कहने सुनने वाली सभी की मनोकामना पूर्ण करना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, Meenu's Lifestyle को सब्सक्राइब करें। कल अध्याय बीस में कार्तिक मास महत्तम की आगे की कथा सुनेंगे। हरे कृष्णा, राधे राधे।